अरे ये नौकरानी, इसकी इतनी हिम्मत, मेरे बेटे के साथ मेरे ही बेड पे सो रही है। अभी से बताती हूँ। अरे ओए ओए कांता, उठ। तेरी हिम्मत कैसे हुई? तू मेरे ही बेड पे मेरे बेटे के साथ सो रही है। क्या कर रही थी तू?
मेम साहब आप गलत समझ रहे हो।
मैं गलत समझ रही हूँ। मैंने ना अपनी आँखों से सब देख लिया।
मेम साहब आप बहुत गलत समझ रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है।
अरे ओए, चुप कर जा। मैं गलत समझ रही हूँ। मैंने ना सब अपनी आँखों से देखा है। मैं तुझे कितना अच्छा समझती थी, तभी ना तेरे भरोसे ये घर छोड़ के मैं अपने काम पे चली जाती हूँ, और तू तू मेरे बेटे के साथ।
मेम साहब ऐसा कुछ भी नहीं है, आप बहुत गलत समझ रही है मेम साहब।
अच्छा, तू कहना क्या चाहती हो कि मेरी आँखें धोखा दे रही है और जो मैंने कुछ देखा ये सब कुछ गलत है?
जी मेम साहब आपने गलत ही देखा है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
इससे पहले कि मेरा और दिमाग गर्म हो जाए, जल्दी उठ, उठ खड़ी हो। तेरी हिम्मत कैसे हुई? तू मुझे देख रही है कि मैं आ गई हूँ, फिर भी तो यहीं बैठी है। अरे जल्दी आ जा, क्या कर रही है तुझसे चला भी नहीं जा रहा क्या? खड़ी हो, जल्दी खड़ी हो। क्या बोल रही है तू? हाँ, तेरी समझ में नहीं आता। तभी मैं सोचूं तू मेरे बेटे के पीछे इतना बाबा बाबा करके क्यों डोल रही थी। तूने तूने इसको क्या खिलाया? देख मैं इतना जोर जोर से चिल्ला रही हूँ तब भी इसे कोई सुध बुध नहीं है, कैसे सोए चले जा रहा है। बता तूने क्या किया मेरे बेटे के साथ, बता, नहीं तो तुझे यहीं मार डालूँगी।
मेम साहब आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
कैसा नहीं है ये जो मैं कुछ देख रही हूँ, ये तुझे क्या लग रहा है मैं गलत देख रही हूँ? मुझे कुछ नहीं पता। हाँ मैं समझ गई, गरीब घर से है ना, सोच रही होगी इसके बेटे को फंसा लूँगी, शादी करके ना बहू बन जाऊँगी, बहू बन के मौज करूँगी, नौकरानी की जिंदगी से तो छुटकारा मिलेगा।
मेम साहब आप मेरी बात तो सुनिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, आपने जो कुछ देखा वो सब गलत है।
अच्छा तो तू अब नौकरानी होके मुझे बोलना चाह रही है कि मैंने जो कुछ भी देखा वो गलत देखा है। नहीं, अच्छा हुआ जो मैं आज सही टाइम पे आ गई। अगर मुझे पता चलता ना कि रोज की तरह मैं शाम पे आऊँगी तो ये सब देखने को ही काम मिलता कि तू मेरे बेटे के साथ कर क्या रही है। बता तूने उसे क्या खिलाया, जल्दी बता, नहीं तो तू जानती नहीं तुझे ना मैं पुलिस के हवाले करूँगी और फिर तू जानती है तेरा क्या होगा।
मेम साहब पुलिस पुलिस को क्यों बुला रहे हो मेम साहब, ऐसा कुछ है ही नहीं जैसा आप समझ रहे हो।
मैं गलत समझ रही हूँ? गलत तू है, तूने मेरे बेटे के साथ किया क्या है पहले ये बता, तभी कहूँ। वो आजकल मेरे से ज्यादा तेरे पीछे क्यों घूमता रहता है? जरूर तूने इसको कुछ पुड़िया वुड़िया खिलाई है। जल्दी बता, खड़ी खड़ी मुंह क्या देख रही है, निकल यहाँ से। और रुक जा, तू ना ऐसे नहीं मानेगी, रुक तू, अभी मैं ना पुलिस को फोन करती हूँ, रुक।
मेम साहब नहीं, मेम साहब प्लीज प्लीज।
हट यहाँ से, पता नहीं मेरे बेटे को क्या कर दिया।
मेम साहब मुझे माफ कर दीजिए।
वही रुक जा, ठीक है ना। पता नहीं क्या किया इसने मेरे बेटे के साथ, ये अभी तक नहीं उठ रहा और लगता है तू ऐसे नहीं मानेगी। तुझे जरा से भी शर्म नहीं है, शर्म नहीं आ रही बिल्कुल भी इसे, पता नहीं क्या।
मम्मा इतना क्यों चिल्ला रहे हो? मेरे को सोने दो, मेरी तबीयत खराब हो रही है।
ये क्या बोल रहा है बेटा तू? तुझे पता है ये तेरे साथ क्या कर रही थी? ये यहाँ पे तेरे साथ सो रही थी और तू मुझे कह रहा है कि अ- अरे बेटा तू मुझे बताना इसने तेरे साथ क्या किया है?
मम्मा, उन्होंने कुछ नहीं करा है। आप तो मेरा ख्याल रखते नहीं, वो रख रहे थे मेरा ख्याल। मेरे को भी मेरी तबीयत खराब थी बहुत ज़्यादा।
अ- अरे बेटा ये तो क्या बोल रहा है? मैं कितना ध्यान रखती हूँ तेरा, और तुझे पता भी है वो क्या गंदी हरकत कर रही थी, तू उसी का सपोर्ट ले रहा है।
वो कुछ नहीं कर रही थी। आप हर बार ये कहते हो बुखार उतर जाएगा उतर जाएगा। आज मेरे को ज़्यादा तेज बुखार आया तो उन्होंने मेरा ख्याल रखा था, उन्होंने दवाई दे के मेरे को सुलाया था।
ये ये क्या बोल रहा है तू?
उन्होंने मेरे को दवाई खिला के सुला दिया था, फिर मैं सो गया था तो मेरे को डर लग रहा था, तो मैंने उन्हें बोल दिया था आप मेरे पास लेट जाओ।
मैं बताती हूँ मेम साहब आपको, मैं इतनी देर से यही तो समझाने की कोशिश कर रही हूँ आपको कि बाबा ने मुझसे बोला कि दीदी मुझे डर लग रहा है, आप मेरे पास लेट जाओ। तो मुझे नहीं पता कब कब मेरी आंख लग गई और मैं भी बाबा के पास में यहीं सो गई। और जब आप आए तो आपको कुछ गलत लगा और आप आपने गलत समझते देर नहीं लगाई मेम साहब, और आपने मुझे बिना सोचे समझे थप्पड़ मार दिया।
अ- अरे कांता, वो तुझे पता है ना कि मेरे हस्बैंड बाहर गए हैं और इसको लेके मैं कितना चिंता करती रहती हूँ, क्योंकि मेरे पास टाइम ही नहीं होता इसको अपना टाइम देने का। और जो कुछ भी मैंने देखा ना मेरे दिमाग में गलत ही आ गया, क्योंकि तुझे तो पता ही है आजकल लोगों के साथ कितना गलत हो रहा है। कांता देख, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं दोबारा ना कभी ऐसा नहीं करूँगी, मुझे माफ़ कर दे कांता। अनजाने में सबसे गलती हो जाती है ना, एक बार माफ़ कर दे।
बाबा मेरे पास आया, बोला दीदी मुझे बहुत तेज बुखार हो रहा है। मैंने मम्मा को कॉल भी की, लेकिन मम्मा ऑफिस में बिजी हैं, उन्होंने आने से मना कर दिया। तो फिर मैंने बाबा को दवाई खिलाई, खाना खिलाया, सुलाया भी उसे, लेकिन फिर वो डरने लगा। तब ये सारी बातें हुई हैं मेम साहब, लेकिन आप तो मुझे ही गलत समझ बैठी।
न- नहीं नहीं कांता, तू तो जानती है ना मैं तेरे भरोसे अपना सारा घर छोड़ के जाती हूँ तेरे ऊपर, और तुझे कितना अपना मानती हूँ। बस वो थोड़ा मैं परेशान थी और अचानक से ये सब देख लिया तो मेरे दिमाग में ना गलत ही आने लगा। प्लीज़ कांता, तू बुरा मत मान, मैं तेरे से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ। मैं जानती हूँ मैंने तेरे पे विश्वास नहीं किया, बहुत बड़ी गलती कर दी, तुझे थप्पड़ भी मारा, पर देख अपनी बड़ी बहन समझ के माफ़ कर दे। तू तू एक काम कर, तू बोल रही थी ना तुझे पैसों की ज़रूरत है, मैं ना तुझे पैसे दे देती हूँ, तू समझ लियो जो मेरे से गलती हुई उसी की मैंने भरपाई कर दी, प्लीज़।
मेम साहब, पैसा होगा आपके लिए बहुत ज़रूरत की चीज़, लेकिन मेरे लिए मेरी इज्जत सबसे ऊपर है। और जिस घर में मेरी इज्जत नहीं है उस घर में मैं एक पल के लिए भी काम करना पसंद नहीं करूंगी। मैं जा रही हूँ मेम साहब काम छोड़ के।
अरे नहीं नहीं कांता, तू ऐसा करेगी तो अरे ये क्या हो गया मेरे से, आजकल तो वैसे ही नौकर नहीं मिलते, और मैंने इसे गलत समझ के अपने पैरों पे खुद ही कुल्हाड़ी मार ली, और ये सब ना क्या करूँ मैं।